नमस्कार, sahitya tak के book cafe के kitabein Mili कार्यक्रम में मैं जयप्रकाश पांडे आपका स्वागत करता हूं। और आज मैं राजकमल प्रकाशन समूह और उसके सहयोगी उपक्रमों Lokbharti Prakashan, Radhakrishna Prakashan से मिली पुस्तकों की चर्चा करूंगा। ये पुस्तकें हमें book cafe में चर्चा के लिए प्राप्त हुई हैं। जो पहली पुस्तक है वह Manushya Hone Ke Sansmaran, Devi Prasad Mishra की अन्य कथाएं, ये पुस्तक है। राजकमल पेपर बैग्स ने इसको प्रकाशित किया है। ये कहानी संकलन के रूप में उस श्रृंखला की पुस्तक है, लेकिन कथा के अलग अंदाज में संस्मरणों को परोसती है। दूसरी जो पुस्तक है मारण मंत्र, विमल चंद्र पांडे की पुस्तक है। यह लोक भारती पेपर बैग्स से प्रकाशित हुई है और यह पुस्तक भी कहानी संग्रह ही है। एक जीवन अलग से, रूपम मिश्रा का यह एक कविता संग्रह है जिसे लोक भारती पेपर बैग्स ने प्रकाशित किया है। KACHHAR-KATHA, Harish Chandra Pandey की यह पुस्तक, इसके प्रकाशक राजकमल पेपर बैग्स हैं। यह पुस्तक कविता संकलन है और हमें book cafe में चर्चा के लिए प्राप्त हुई। इसके अलावा शिवाजी महाराज के जीवन पर आधारित उपन्यास श्रृंखला महासम्राट, ये VISHWAS PATIL जो मराठी के जाने माने रचनाकार हैं उनकी पुस्तक है। इसका पहला खंड झंझावात हमें प्राप्त हुआ है। इसका अनुवाद रवि बुले ने किया है। राजकमल पेपर बैग्स ने इसको प्रकाशित किया है। इस राजकमल प्रकाशन समूह और उसके सहयोगी उपक्रमों द्वारा मिली हुई जो आखिरी पुस्तक है वह है Ravindra Bharti की HULHULIA. यह एक नाटक संग्रह है जो राजकमल के सहयोगी उपक्रम Radhakrishna Prakashan से प्राप्त हुआ है। ये सभी पुस्तकें पेपरबैक संस्करणों में हमें प्राप्त हुई हैं। इनके बारे में, इन्हीं में से चुनी हुई कुछ पुस्तकों के बारे में मैं book cafe में चर्चा करूंगा आने वाले दिनों में। ये पुस्तकें कैसी हैं, इन पुस्तकों के अंदर क्या है, इनका कथानक क्या है और इन्हें क्यों आपको खरीद कर पढ़ना चाहिए, ये आप हमारे book cafe कार्यक्रम को एक दिन एक किताब में जब मैं इन पुस्तकों के बारे में चर्चा करता हूँ तो सुनकर जान और समझ सकते हैं।
Kitabein Mili कार्यक्रम का उद्देश्य आपको प्रकाशन विशेष से प्रकाशित पुस्तकों की जानकारी देना है। हर शुक्रवार मैं कविता संग्रह की बात करता हूँ, कविताओं की बात करता हूँ। हर शनिवार आपके किसी प्रिय लेखक से उसके जीवन कर्म पर या तो बातें मुलाकातें कार्यक्रम करता हूँ या उनकी किसी चर्चित पुस्तक पर शब्दरथी कार्यक्रम में चर्चा करता हूँ। और रविवार जिस दिन मैं आज आपसे बात कर रहा हूँ उस दिन मैं पुस्तकों की जानकारी देता हूँ। पुस्तक संस्कृति को बढ़ावा देते रहें, पुस्तकें खरीदते रहें, पढ़ते रहें, अपने को ज्ञानवान बनाते रहें और इस कार्यक्रम के बारे में अपनी राय से अवगत कराना हमें ना भूलें। आपकी राय से हमें हमारे कार्यक्रम को बेहतर बनाने में मदद मिलती है। देखते रहें sahitya tak. धन्यवाद।